नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम इतिहास से संबंधित कुछ प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि फाह्यान कहाँ का निवासी था। ठीक है, हमें बताना है कि जो फाह्यान था ये कहाँ का निवासी था। ऑप्शन ए है भूटान, ऑप्शन बी है अमेरिका, ऑप्शन सी है चीन और ऑप्शन डी है म्यांमार। तो इसका जो सही आंसर है वह है चीन। ठीक है, यानी जो फाह्यान था वह चीन का निवासी था। ठीक है, तो ये तो हमें पता चल गया कि फाह्यान चीन का निवासी था, लेकिन जो फाह्यान है वह चंद्रगुप्त विक्रम विक्रमादित्य द्वितीय, ठीक है, किसके दरबार में? चंद्र चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत में आया था। वह तीन सौ निन्यानवे ईस्वी से लेकर चार सौ बारह ईस्वी तक भारत में रहा। ठीक है, तो यह आपको याद रखना है कि पहले तो फाह्यान कहाँ का निवासी था, तो चीन का निवासी था। यह चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था और तीन सौ निन्यानवे ईस्वी से लेके चार सौ बारह ईस्वी तक भारत में रहा था। आगे बढ़ेंगे कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना कब हुई थी। ठीक है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना कब हुई थी ये हमें बताना है। ऑप्शन ए सत्रह सौ चौरासी, ऑप्शन बी अठारह सौ, ऑप्शन सी अठारह सौ सत्तावन और ऑप्शन डी अठारह सौ इकसठ। तो इसका जो सही आंसर है वह है अठारह सौ इकसठ, यानी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण संस्थान की जो स्थापना हुई थी वह हुई थी अठारह सौ इकसठ में। आगे बढ़ेंगे कि भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है। ठीक है, भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? Option A Alexander Cunningham, option B James Prinsep, option C John Marshall और ऑप्शन डी मार्टिमर व्हीलर। तो इसका जो सही आंसर है वह है अलेक्जेंडर कनिंघम, यानी भारतीय पुरातत्व का जो जनक कहा जाता है वह कहा जाता है अलेक्जेंडर कनिंघम को। आगे बढ़ेंगे कि प्राचीन भारत की कौन सी एक लिपि दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी। ठीक है, कौन सी एक ऐसी लिपि है जो कि दाईं ओर से स्टार्ट कर कर बाईं ओर लिखी जाती है, ये हमें बताना है। Option A Brahmi, option B Nandnagari, option C Sharda और ऑप्शन डी खरोष्ठी। तो इसका जो सही आंसर है वह है खरोष्ठी। ठीक है, तो खरोष्ठी एक ऐसी लिपि थी जो कि दाईं ओर से शुरू करके बाईं ओर की ओर लिखी जाती थी।
आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा अभिलेख कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है? ठीक है, कलिंग नरेश खारवेल से कौन सा अभिलेख संबंधित है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए हाथी गुम्फा, option B Junagadh, option C Nanaghat और ऑप्शन डी नासिक। तो इसका जो सही आंसर है वह है हाथी गुम्फा। ठीक है, तो हाथी गुफा जो अभिलेख है वह कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है। आगे बढ़ेंगे कि प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख का लेखक, ठीक है, प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख का लेखक कौन था? हरिसेन। ठीक है, तो प्रयाग प्रशस्ति लेखक, प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख का जो लेखक था हरिसेन, किस शासक का दरबारी कवि था? ठीक है, तो इसमें एक प्रश्न बताया गया है और एक प्रश्न पूछा गया है कि प्रयाग प्रशस्ति जो अभिलेख है इसका लेखक था हरिसेन, लेकिन ये हरिसेन किस शासक का दरबारी कवि था ये हमसे पूछा गया है। Option A Samudragupta, option B Ashoka, option C Kanishka और ऑप्शन डी चंद्रगुप्त द्वितीय। तो इसका जो सही आंसर है वह है समुद्रगुप्त। ठीक है, तो जो हरिसेन है यह समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था और इसी ने प्रयाग प्रशस्ति को लिखा था। आगे बात करेंगे कि सती प्रथा का पहला पुरातात्विक उल्लेख कहाँ मिलता है। ठीक है, सती प्रथा का पहला पुरातात्विक उल्लेख कहाँ मिलता है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए भीतरगांव लेख से, ऑप्शन बी बिलसद स्तंभ लेख से, ऑप्शन सी एरण अभिलेख से और ऑप्शन डी भीतरी स्तंभ लेख से। तो इसका जो सही आंसर है वह एरण अभिलेख से। ठीक है, तो जो सती प्रथा है, सती प्रथा का पहला पुरातात्विक उल्लेख जो मिलता है वह मिलता है एरण अभिलेख में। और जो एरण है, एरण है, एरण madhya pradesh के सागर जिले में स्थित है। ठीक है, तो यह भी आपको याद रखना है कि एरण से मिला है सती प्रथा का पहला पुरातात्विक उल्लेख, और जो एरण है यह madhya pradesh के सागर जिले में स्थित है। ठीक है, तो ये दोनों प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। आगे बढ़ेंगे कि भारत में सिक्कों का प्रचलन कब प्रारंभ हुआ। ठीक है, तो भारत में जो सिक्कों का प्रचलन है यह कब प्रारंभ हुआ ये हमें बताना है। ऑप्शन ए 600 ईसा पूर्व में, ऑप्शन बी 300 ईसा पूर्व में, ऑप्शन सी कनिष्क के शासनकाल में और ऑप्शन डी हर्षवर्धन के शासनकाल में। तो इसका जो सही आंसर है वह है 600 ईसा पूर्व में, यानी हमारे देश भारत में जो सिक्कों का प्रचलन शुरू हुआ वह हुआ 600 ईसा वर्ष पूर्व से।
आगे बढ़ेंगे कि सात वाहनों के समय में मुद्रा के सर्वाधिक सिक्के किस धातु के बने। ठीक है, तो सात वाहन राजा थे, इन सात वाहन राजाओं के समय में जो मुद्रा के सर्वाधिक सिक्के थे यह किस धातु के बनाए गए हैं, ये हमें बताना है। ऑप्शन ए सीसा, ऑप्शन बी पोटीन, ऑप्शन सी तांबा और ऑप्शन डी स्वर्ण। ठीक है, तो सात वाहनों के समय में जो सर्वाधिक सिक्के बनाए गए वह बनाए गए सीसा के। ठीक है, तो यह आपको इसका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है कि सात वाहनों के समय में जो मुद्रा के सबसे ज्यादा सिक्के बनाए गए वह बनाए गए सीसा के। आगे बढ़ेंगे कि भीम बेटका किसके लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, भीम बेटका जो गुफाएं हैं यह किसके लिए प्रसिद्ध है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए गुफाओं के शैलचित्र, ऑप्शन बी खनिज, ऑप्शन सी बौद्ध प्रतिमाएं और ऑप्शन डी सोन नदी का उद्गम स्थल। तो इसका जो सही आंसर है वह है गुफाओं के शैलचित्र। ठीक है, तो जो भीम बेटिका है यह गुफाओं के शैलचित्र के लिए प्रसिद्ध है, यानी इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक है, और जो भीमबेटका की गुफाएं हैं यह madhya pradesh के रायसेन जिले में स्थित है। ठीक है, तो यह भी आपको याद रखना है कि भीमबेटका की गुफाएं पहले तो गुफाओं के शैल चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं, लेकिन एक और से प्रश्न बन जाता है कि ये भीमबेटका कहाँ स्थित है, तो पहले तो madhya pradesh में स्थित है, और अगर कोई डीपली पूछे कि madhya pradesh में भी कहाँ स्थित है तो madhya pradesh के रायसेन जिले में यह गुफाएं स्थित हैं। ठीक है, तो भीमबेटका के बारे में अगर कोई कुछ भी पूछे तो आप उसको बता सकते हैं। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।